जिनको डिच करना सबसे बड़ी आईडिया था मुझे उसके बारे में बताओ मैं दिन के इस समय बहुत भूकी मैसूस करती हूँ कोच, आपने हमें डरा दिया था बिल्कुल नहीं सोफिया यहाँ पे और किसके पास स्नेक्स है? रो मत दोस्त, मैं ते में दिखाऊंगी कि खाने को हर जगा कैसे छपा कर ले जाना है ज़रा देखो तो उन्हें हमें स्कूल में ये सिखाना चाहिए सोफिया, मैं हमारी फेवरिट केंडी लाई हूँ तुमारे डेस्क पार्टनल होना कितना मज़ेदार है मैं अपना समाल निकालू उन्हें करतियों आज़्यादा बूरिंगा हूँ शिरू करने के लिए थोड़ा मीठा जाहिए शुक्रिया दोस्त हाँ, ये रैपर्स बहुत प्रिके हैं चलो भी, ऐसे लगता है ये लॉक हो गया है और एक बार पैंची एस प्ले, सच में क्या रूस तुमारी लिए माईने नहीं रखते बच्चों अओ भुवन, शाद रहो, सुनने का दिखावा करो यहाँ क्या चल रहा है केंडी हाँ वो इसे ऐसे नहीं ले जा सकती मेरा तो दिल ही थम गया था तो मैं कहा थी, बड़े लोग बहुत बुरे होते हैं वो लिबा मेरी केंडी की तरह लग रही है और साइस भी जेम है सर मुझे देखने दो पहले लिबाम को खूले चमज के मदद से बाम को बहर निकाले जब ये खाली हो जाए केंडी इसके अंदर डाले अच्छे से छुपके आप देखो मैंने ऐसा क्यों नहीं सोचा वाँ, ये तो बहुत अच्छा है ओ, बहुत अच्छा तुमने दिन बचा लिया दोस जैसे कि मैं कहर रही थी रिसस का समय हो गया हाँ, कितने हिपोक्रेट है वो ये क्लास कभी खतम नहीं होने वाली आखिरकार ब्रेक हो गया ये टेस्स दे कर तो मुझे खाने का मन कर रहा है तुमने सही कहा मेरी प्यारी बबल गम इसके खुश्बुक बहुत अच्छे है शूर मत करना प्रीज अराम से लगबग हो गया बस थोड़ा सा और नहीं हाँ गम मुझे एक चाहिए मुझे इसी का डर था ये लोग अब तुम खुश हो मेरे लिए कुश नहीं बचा मुझे जादा गम्स लानी पड़ेगी लेकिन मेरे पास एक और आइडिया है हाइलाइटर का उपरी हिस्सा हटाएं एक कुब बाहर निकाले अपनी पसंदेदा स्टिक्स को अंदर डाले ये स्मार्ट है ना अब किसी को शक नहीं होगा कि मेरे पास कुछ है देखा बहुत शान्ती से यहाँ कुछ नहीं है दोस्तो क्लास अच्छी है हाँ पता है क्लास और मज़ेदार कैसे बन सकती है हेई थोड़ा चाहिए तीशर को पड़ा भी नहीं चलेगा वो बहुत बोलते है एक्सक्यूज मी हाँ क्या वो यहां आ रहे है नैच्छल रहो हेई टीजर फ्लीज मेरी कैंडी नहीं कितना बुरा है कोई बात नहीं सूफिया मैं रुस नहीं लेना चाहती सूफिया सश मुझे कोई बरशानी नहीं चाहिए तो मैं ही खा लेती हूँ फिर मुझे फोकस करना चाहिए एक मिनट रुको मैं नहीं पहले क्यों नहीं सोचा मेरे पास बहुत बड़ी आईडिया है इस तरह की एक पैंसिल कैन ले इसके निचले हिसे को ट्रेस करें सर्कल को काटें सर्कल के बीच में हॉट डू लगाएं एक जिग जग पैटन बनाएं फिर अपनी पैंसिल के निचले हिसे को चिपकाई बड़िया अब पैंसिल कैन की बारी है जब कैंडिस अंदर डल जाएं उसके उपर पैंसिल डिकॉय रख दे हो गया पहली वाली लेना चाहती हो ब्लू मेरी पसंदीदा है तीचर के देखने से पहले ढग दू हम चीज़े चुपाने में माहिर है दूसरी बार खाने का समय छीख है दो को कैरी करो चौदा मुझे कुछ मीठा चाहिए छीख है मैं चौदा लिखूंगी या शायद ये पंदरा हो ये वर्ड प्रॉब्लम्स बहुत मुश्किल है शायद थोड़ा और मीठा सोचो सोफिया सोचो क्या? क्या मैं बकरी हूँ? इससे खाने का बहतर तरीका भी होता है वैसे? ओ हाँ मैं दिमाग अब काम कर जा है अपने सौल स्ट्रैप ले इससे अपने होल पंच में डाले ऐसे अब जब आपने होल कर लिया उसमें थोड़ी यान डाले और उन्हें इखटा करे ये तो सच में केंडी बुकमाग है इसकी वज़े से तो मैं और पढ़ूँगी आज मैं बिल्कुल तयार हूँ हलो स्ट्रैप बुकमाग तुम्हें ये काच मिला? वाव मैं और इंकजार नहीं कर सकती हाँ, हम ध्यान दे रहे है मैंने उन्हें उलू बना दिया मुझे तो ये बेशने चाहिए बस ऐसे ही कह रही हूँ क्या इनेक्स को देखकर आपको भूख लग गई? अच्छे बात है कि आपको पता है कि अपने पसंदिदा स्नेक्स कहीं पर छुपा कर कैसे रह जाएं इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और उन्हें भी इन फूर्ट स्मगलिंग सीक्रेट्स की बारे में बताएं आपने ये देखा हमारे यूटिब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप कोई भी मज़ेदार वीडियो मस ना करें करें दोस्तों करें